अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें आप ये नजारा देख रहे हैं फरुकाबाद में एक दुकान का जहां दबंगों ने अपनी दबंगाई दिखा कर खुल कर उत्पात मचाया मामला मैकरोनी का था जिसे दुकानदार अपने रेट पर दे रहा था लेकिन दबंग अपनी दबंगाई दिखाते हुए उसे कम रे कर दिया वहीं पर्तक दर्शियों ने बताया कि मामला मैकरोनी का था जिसे दबंग अपनी रेट पर लेना चाते थे दुकानदार के मना करने पर उन्होंने उत्पात मचाया वहीं पर्तक दर्शियों ने बताया कि दबंग धार-धार हत्यार लिये हुए थे जिससे दुकान दुकांदार के साथ मारपीट कर रहे थे तो उस वक्त पुलिस कहां थी यह एक सोच का विशे हैं वहीं एक परत्यक दर्शी ने बताया कि दबंग मैकरोनी लेना चाहते थे और दुकांदार अपने रेट पर उसे देना चाहता था अपने रेट से देने के लिए तयार था उसके बाद वो दाली गलोच देखे चले गए वापस दो लोग थे उसके आद वापस में पंद्रे लोग आए और इसके साथ मार पीट की उसका जो है रोपाट की शामान पूरा जो है बिखराव कर दिया लापी नुक्सान हुआ वहीं दुकानदार ने बताया कि दबंगो ने उसके बतीजे उसके साथ मार पीट की और गाले गलोच भी की अपको ने देना यह वोले हम राजेपुर के रहने वाले इने पिर उनुटे सीधी बात कहीं के अभे रुक ना के ला रहे हैं आदमीं दूफ पचीज को यह लागे बुलाके दूतिंजे ने आयऊ आइण विजट ऑशीज पिन्स की आप लागिए वड़ीं पंदायार रु अब देखना ये होगा कि योगी सरकार में दिन दाडे दुकानदारों से यूही लूट पार्ट होती रहेगी और दबंग अपनी दबंगाई दिखाते रहेंगे क्या ऐसा ही चलता रहेगा अगर दिन दाडे यूही दुकानदारों से लूट पार्ट होती रही तो योगी सरकार का वहनारा कहा जाएगा कि वह अपने परदेश से देशत समाप्त करेंगे